नमस्कार किसान साथियों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Agri grow. साथियों, जो सरसों के किसान भाई हैं उनको एक समस्या ये रहती है कि वह सरसों की बुआई कब कब कर सकते हैं, मतलब किन किन महीनों में संपूर्ण कर सकते हैं, या फिर अगर आप सितंबर का महीना है तो सितंबर में यह बुआई कर सकते हैं कि अक्टूबर की, अक्टूबर में, नवंबर में दोस्तों ये तीन महीने तक लगातार बुआई होती रहती है। सरसों की अब सही समय क्या है और आपका जलवायु का विशेष ध्यान रखना है कि आप आज के समय मौसम कितना परिवर्तित हो गया है। ना तो सही समय पर बरसात होती है, ना सही समय पर गर्मी होगी, ना तो सही समय पर सर्दी पड़ेगी। मतलब जो मुख्य जो तीन ऋतुएँ हैं, ठंडी, गर्मी और बरसात, इनका कोई समय नहीं है कि कब चालू हो जाएँ और कब शुरुआत करके अंत हो जाए, कब फिर से चालू हो जाएँ। तो इस अवस्था में अभी जो ट्रेंडिंग चल रहा है वो यह है, आपका जब लास्ट होता है, फरवरी लास्ट होता है या मार्च आने वाला होता है, उस समय गर्मी की वृद्धि हो जाती है, गर्म हवाएँ चल जाती हैं।
अभी
इस प्रकार से जो आप देखेंगे गेहूँ या फिर सरसों है, उस समय यह फिर मशहूर है। जो भी आप बुआई कर रहे हैं तो उस समय आपका दाना जो पूर्ण होगा, मजबूत होगा, पकने की अवधि में होगी। उस समय यदि गर्मी हवाएँ चलती, गर्म हवाएँ चलती हैं तो आपका दाना पतला हो जाता है, पिचका हुआ रह जाता है, दाना पूरा नहीं क्वालिटी पर पूर्ण विकसित नहीं हो पाता है। तो अब इसके लिए तो क्या कर सकते हैं, तो समय पर बुआई कर करके है।
का फसल।
तो इसकी अवधि का अवधि का बात करें तो लगभग लगभग पाँच महीने फसल देखने को मिलेगी। बढ़िया, अगर सरसों की फसल पाँच महीने या दिन 150 दिन, वैसे तो 130 दिन 140 दिन पर भी हो जाता है, लेकिन आप मान के चलिए 150 दिन अगर आप अक्टूबर में बुआई करते हैं तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, पाँच महीने फरवरी में पककर तैयार हो जाएगी। तो ये सही है। अगर आपने फर्स्ट अक्टूबर में बुआई किया है, अगर आप नवंबर में बुआई करते हैं तो नवंबर, दिसंबर, फरवरी और मार्च मार्च लास्ट में पककर तैयार होगी। उस समय गर्मियाँ बढ़ जाती हैं, गर्म हवाएँ चलने लगती हैं। तो किसान दोस्तों, आपकी फसल का दाना है तो उसकी क्वालिटी डाउन हो जाती है। अब हम इसी अनुसार जो बुआई का समय आपको खुद पता हो सकता है कि आप कितनी अवधि की फसल की किस्म ले सकते हैं और फसल कब तक पककर तैयार हो सकती है। इस प्रकार उस प्रजाति का कब बुआई करें। अगर आप लेट बुआई कर करें अवधि की तो आपको यह समस्या देखने को मिलेगी, जैसे एफिड्स या माहू या सफ़ेद रतुआ आदि। तो सबसे सही समय है बुआई का सितंबर लास्ट और अक्टूबर फर्स्ट सप्ताह तक इस समय का बुआई कर सकते हैं। बहुत अच्छा उत्पादन आपको मिल सकता है।
अब आपके मन में एक सवाल होगा कि हमने धान की कटाई करके या जो फसल लगाए हैं खरीफ सीजन में उसकी कटाई करके बुआई करनी है तो हमको लगभग लास्ट अक्टूबर या फिर नवंबर हो जाएगा। उस स्थिति में आपको बुआई तो करना है तो कम अवधि वाली फसल की बुआई करना है। लगभग 115 या 120 दिन की वैरायटी का उस समय लें। तो दोस्तों, बुआई से पहले बातों का ध्यान जरूर रखें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।